Hare krishna, जय जय श्री राधे। ओम नमो नारायणां हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णा राजरस्त्रारजां चंद्रां हिरण्यमयी लक्ष्मीं जता वेदो मामवह। इससे पहले अष्टलक्ष्मी वैभवम अष्टलक्ष्मी चरित्र में हमने आदि लक्ष्मी की कथा सुनी, माता पार्वती की कथा सुनी और अब हम दूसरे स्वरूप धान्य लक्ष्मी की कथा सुनने जा रहे हैं। धान्य मतलब धन संपत्ति नहीं, धान्य मतलब अनाज, खेती बाड़ी, इससे जुड़ी हुई भगवती का नाम धान्य लक्ष्मी है। कथा कुछ इस प्रकार है। अयोध्या के राजा दशरथ जी ने इंद्र को संभासुर नाम के असुर का वध करने में मदद करी थी। तो इंद्र महाराज ने दशरथ जी को और केकई मैया को अपने यहाँ निमंत्रण पर बुलाया। केकई और दशरथ जी दोनों तैयार हुए और स्वर्गलोक को जाने लगे। तो क्या हुआ, उस वक्त गुरु वशिष्ठ भी आए हुए थे। वशिष्ठ जी ने कहा कि हरियाली हो गई है, उसको काटने का समय है, कृपया कर आप ना जाइए और माता महालक्ष्मी की पूजा करिए। लेकिन दशरथ जी और केकई जी ने महाराज की बात पर ध्यान नहीं दिया और स्वर्ग चले गए। वशिष्ठ जी बड़े नाराज़ भी हुए। वशिष्ठ जी ने सोचा लक्ष्मी की पूजा नहीं हुई तो हमारा जो अयोध्या नगरी है वो भूखी मर जाएगी। लेकिन दशरथ जी ने इस पर ध्यान नहीं दिया। अब क्या हुआ, जो भूदेवी थी, जो लक्ष्मी का ही स्वरूप है, वो नर दशरथ से नाराज़ हो गई और सारा अन्न सुखा दिया। अन्न सुखा दिया और वर्षा भी नहीं हुई। वर्षा नहीं हुई तो राजा दशरथ को अपनी गलती का एहसास हुआ, तो वो वशिष्ठ जी के पास गए। तो वशिष्ठ जी ने कहा कि भाई अब इसके लिए तो यज्ञ करना पड़ेगा, और यज्ञ कौन करेगा? तो ऋषि रहस्य श्रृंगा जी इसका यज्ञ करेंगे। उनको वरुण से वरदान प्राप्त है, जहाँ वो रहेंगे वहाँ पे धन धान्य रहेगा, पानी भी वहीं बरसेगा। तो अब महाराज ने कहा तो हम ऋषि को लेके आते हैं। तो फिर क्या हुआ, ऋषिंग ने कहा वशिष्ठ जी ने कि जो वो ऋषि हैं ना, उन्होंने वो हमेशा बचपन से ही जंगल के अंदर रहे, उन्होंने कभी किसी नारी को नहीं देखा है और उनको पता भी नहीं कि कोई नारी ना जाति भी इस दुनिया में रहती है। और जब भी वो अपने घर से बाहर निकलते हैं तो दिक्कत हो जाती है। तो अब उनको लाने के लिए किसी महिला को ही भेजना पड़ेगा जो उनका मन आकर्षित करके लेके आए। तो अब राजा ने सोचा कि किसको भेजें। तो वहाँ पे शांता मैया खड़ी थी। शांता कौन? राजा दशरथ की बेटी, राम जी की सबसे छोटी बहन। तो शांता ने सोचा कि मैं क्या करूँ, ऋषि को तो लाना पड़ेगा। तो शांता ने अपने जीवन का बलिदान दे दिया और महाराज के पास गई, वहाँ जो ऋषि बैठे थे, और उनको अपनी सुंदरता से मोहित कर कर लेके आ गई और उनकी पत्नी बन गई। राजा दशरथ को दुख तो हुआ क्योंकि ऋषि तो गरीब थे, उनके पास कुछ नहीं था और ना ही वो उनको धन दे पाए। लेकिन क्या कर सकते थे, राजा दशरथ ने अपने देश के लिए अपनी प्रजा के लिए अपनी बेटी का दान कर दिया। अब बेटी का दान करा, उसके बाद शांता ने ऋषि के साथ विवाह करा और ऋषि के साथ यज्ञ करा। यज्ञ जब करा तो उसी वक्त यज्ञ कुंड में से भगवती माता धान्य लक्ष्मी प्रकट हो गई और धान्य लक्ष्मी ने वरदान दे दिया कि हे राजा दशरथ, आपके यहाँ सुख संपत्ति प्रकट हो गई। और साथ में ये वरदान भी दे दिया, अग्निदेव भी प्रकट हो गए कि हे महाराज, आपके घर चार पुत्रों का जन्म होगा और चार पुत्र स्वयं भगवान के ही रूप होंगे। और यही धान्य लक्ष्मी एक बार जब राजा जनक ने अपने यहाँ हल चलवाया था, उस वक्त सीता रूप में प्रकट होती हैं। तो वही जो आदि लक्ष्मी है, भूदेवी के साथ मिलकर धान्य लक्ष्मी के रूप में प्रकट होती हैं। तो ये माता का दूसरा रूप है जिसको धान्य लक्ष्मी कहते हैं। शांता देवी, सीता माता, ये दोनों की दोनों ही माता महालक्ष्मी की इस रूप का प्रतीक हैं। Hare krishna, जय जय श्री राधे।